एक होम मेकर को घर की cleaning के लिए स्पेशल मोटिवेशन की ज़रूरत होती है। वीकेंड पर दिल करता है कि आराम से हस्बैंड और बच्चों के साथ बैठकर टीवी पर कोई अच्छा शो देखा जाए या फिर बाहर जाकर घूमा फिरा जाए। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Tarab Khan vlogs. I hope आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। घर की cleaning, decluttering और organisation, ये कोई इतना इंटरेस्टिंग काम भी नहीं है, लेकिन बहरहाल हर हाउस वाइफ को, हर होम मेकर को ये तमाम काम करने पड़ते हैं। लेकिन इन तमाम कामों को करने से पहले एक होम मेकर का इन कामों को सरंजाम देने के लिए मोटिवेट होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक एक होम मेकर इन तमाम कामों को करने के लिए मोटिवेटेड ही फील नहीं करेगी, वो काम कैसे करेगी। सबसे पहले थोड़ा सा मैं आपको अपने बारे में बताती हूँ। मैंने deep cleaning के लिए दो डेज़ फ़िक्स किए हुए हैं, थर्सडे और संडे। अच्छा, जब भी मुझे deep cleaning या decluttering करनी होती है ना, तो क्योंकि मुझे पहले ही आइडिया होता है कि मैंने किन डेज़ पर करनी है, और मुझे पहले से ही कोफ्त शुरू होने लग जाती है कि इतनी गर्मी में कौन करे ये सब कुछ, क्या ज़रूरत है, ठीक तो है सब। लेकिन ये भी फैक्ट है कि मैं कभी भी अपने घर से लापरवाह नहीं हुई। तो आप सब लोगों को भी अपने घर की deep cleaning, cluttering और organisation करने के लिए मैं थोड़ा सा मोटिवेट करने की आज कोशिश करूँगी। कुछ सिंपल इजी सी टिप्स शेयर करूँगी, आप इनको टिप्स कह लें या मेरा एक्सपीरियंस कह लें। सबसे पहली टिप तो ये है कि आप अपना cleaning स्केजुअल बनाएं, और ये स्केजुअल आप ख़ुद बनाएंगी। बेहतर है कि जो भी स्केजुअल आप बनाएं उसको अपनी डायरी पर राइट डाउन कर लें, या फिर किसी एक पेज पर लिखकर अपनी अलमारी पर या फिर किचन की कैबिनेट पर पेस्ट कर दें। वैसे मैंने तो डायरी में अपना स्केजुअल लिखा हुआ है। इससे हमें पहले से ये पता होता है कि हमने किस दिन अब deep cleaning, decluttering या चीज़ों की organisation करनी है। बहुत ही अच्छा होगा अगर आप स्केजुअल में ये भी लिख लें कि आपने किस दिन किस टाइम पर घर के कौन से हिस्से को टच करना है। जो भी स्केजुअल आपने बनाना है उसके साथ आपने स्टिक रहना है। समटाइम्स ऐसे होता है कि जो डे या जो टाइम हमने फ़िक्स किया हुआ होता है उसमें मेहमान आ जाते हैं या आपको कहीं जाना पड़ जाता है, वो एक अलग बात है। लेकिन अगर ऐसा कुछ नहीं होता तो आपने उस दिन उस टाइम उस काम के साथ स्टिक रहना है, हर हाल में उसको करना है, कोई लेम एक्सक्यूज़ अपने आप को नहीं देना। Cleaning decluttering स्केजुअल बनाते हुए आपने दो बातों का ख़ास तौर पर ख़्याल रखना है। पहला ये कि आपने पूरे वीक में ऐसा दिन चूज़ करना है इन तमाम कामों के लिए जिसमें आप प्रोडक्टिव फ़ील करें, जिसमें आप फ़ील करें कि इस दिन आपके पास ये सब करने का टाइम है और इस दिन आपके ऊपर घर की बाकी ज़िम्मेदारियों का बोझ थोड़ा सा कम है।
इस पे तो गीला कपड़ा मारो।
ना ना ना। आप दिन चूज़ कर लें तो फिर आप टाइम चूज़ करें कि किस टाइम में आपने ये सारा काम करना है, किस टाइम में आप अपने आप को रिलैक्स और प्रोडक्टिव फ़ील करती हैं। जैसे मैंने जब भी cleaning या organisation या decluttering करनी होती है तो मैं वीक में मैंने इस काम के लिए टू डेज़ रखे हुए हैं, एक थर्सडे और एक संडे। इन दो दिन में ही मैं अपना सारा काम करती हूँ। नॉर्मली बच्चों को स्कूल भेजने के बाद मैं दो तीन घंटे के लिए सो जाती हूँ, लेकिन थर्सडे वाले दिन जब मैं बच्चों को स्कूल भेज देती हूँ तो मैं बिल्कुल नहीं सोती, क्योंकि मुझे पता होता है कि आज मैंने अपने घर के स्पेसिफिक काम करने हैं और अपने आप को मैं दो से तीन घंटे का टाइम देती हूँ। जैसे मैं आठ बजे सुबह शुरू करती हूँ और दस बजे तक मैं फ़ारिग हो जाती हूँ। थर्सडे के अलावा संडे भी मैंने इन्हीं कामों के लिए रखा हुआ है। संडे वाले दिन अमूमन लोग बाहर घूमने फिरने के लिए जाते हैं या फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं, लेकिन मैं क्योंकि यूट्यूबर भी हूँ, मेरे बाकी सारे डेज़ अपने बच्चों को पढ़ाने, यूट्यूब वीडियोस बनाने, घर की देखभाल करने, खाना पकाने और इसी तरह के कामों में गुजर जाता है। सो संडे वाले दिन ना तो मैं अपने बच्चों को पढ़ाती हूँ, मैं जितना भी उनका पढ़ने लिखने वाला काम होता है वो मैं फ्राइडे और सैटरडे को करवा देती हूँ। और अगर हमने कहीं बाहर जाना है, कहीं घूमना फिरना है, वो भी हम फ्राइडे और सैटरडे को कर लेते हैं। संडे का दिन मैं व्लॉग भी नहीं करती। संडे का मैक्सिमम टाइम मैं अपने घर को देती हूँ, जिसमें मैं घर की organisation, deep cleaning या decluttering, ये जितने भी काम होते हैं सारे, ये मैं संडे वाले दिन कर लेती हूँ। संडे वाले दिन कभी भी हमारे घर में रोटी सालन नहीं बनता, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है। मेरी कोशिश होती है संडे वाले दिन, क्योंकि मेरे ऊपर घर के कामों का प्रेशर होता है, तो मैं कोशिश यही करती हूँ कि राइस बना लूँ, चाहे पुलाव बना लूँ, चाहे बिरयानी बना लूँ। टिप नंबर टू मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि जिस दिन आपने ये सब काम करना है उस दिन आपने रोज़ाना से ज़रा ज़्यादा जल्दी उठना है और उठते ही सबसे पहले आपने शावर लेना है, उसके बाद आपने अपनी चाय या कॉफ़ी लेनी है, क्योंकि चाय या कॉफ़ी में होती है कैफ़ीन, जो कि आपको फ़्रेश कर देती है, अपने काम के लिए तरोताज़ा कर देती है, आपके अंदर एक एनर्जी आ जाती है। अच्छा, उसके बाद आपने ना ये ज़रूर करना है कि शावर लेने के बाद आपने रफ़ कपड़े पहनने हैं। बेहतर तो यही है कि अगर आप ट्राउज़र या शर्ट कोई खुला सा लूज़ सा पहन लें, और अगर आपके पास नहीं है तो कोई खुली सी शलवार कमीज़ पहन लें, या कोई पुरानी सी शलवार कमीज़ <laughs> निकाल कर पहन लें, क्योंकि जैसे अभी गर्मी का मौसम चल रहा है, जब हम गर्मी में ये सारा काम करते हैं ऑब्वियसली स्वेटिंग होती है, तो बड़ा ज़रूरी होता है कि कम आपके कपड़ों में से हवा क्रॉस होती रहे। प्रेफरेबली लॉन के कपड़े पहन लें, क्योंकि जब तक कपड़े कंफर्टेबल नहीं होंगे हम खुद भी कंफर्टेबल फील नहीं करेंगे, और जब तक हम कंफर्टेबल फील नहीं करेंगे तो काम कहाँ से सही होगा। काम करते हुए हमारा मूड अच्छा होना, हमारे कपड़े कंफर्टेबल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
क्या होता?
अच्छा तो तीसरी टिप ये है कि आपने जब स्केड्यूल बना लिया उसके बाद स्केड्यूल में आपने अपने आप को टाइम भी असाइन करना है। ये नहीं कि सिर्फ आपने डेज़ फिक्स कर लिए हैं, ठीक है, इससे बात नहीं बनेगी। आपने डेज़ तो फिक्स करने ही करने हैं, साथ के साथ आपने टाइम भी फिक्स करना है। अब ये तो ना होना कि आप पूरा दिन बस खड़ी घर की cleaning ही कर रही हैं, decluttering ही कर रही हैं, ऐसे नहीं करना। आपने अपने आप को टाइम देना है। अब वो टाइम दो घंटे का भी हो सकता है, एक घंटे का भी हो सकता है, तीन घंटे के का भी हो सकता है। इट डिपेंड्स कि आपका काम कितना है। कभी भी एक ही काम को एक दिन पर ना रखें, ठीक है, उससे आपको थकावट हो जाएगी, आप बोर होने लग जाएंगी और बाकी दूसरे काम करने के काबिल नहीं करेंगी। हमेशा अपने काम को छोटे छोटे टुकड़ों में करें, जैसे आधा काम एक दिन पर कर लें और आधा काम जो आपने दूसरा डे अपने लिए फ़िक्स किया हुआ है उस पर कर लें। समिया इधर आओ।
जी आ रही हूँ। जी बाजी।
ये ना वो बॉक्स साफ किया था ना, ये उसमें मेरे वो पड़े थे टॉप्स, इयर रिंग्स हैं, ये लो पहन लेना।
हाँ जी। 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 शुक्रिया भाई जी।
कोई बात। चौथी टिप ये है कि अपने कामों में दूसरों को भी शामिल करें। जैसे संडे को सबका ऑफ ही होता है, आपके बच्चे भी घर पर होते हैं, आपके हस्बैंड भी घर पर होते हैं, तो भाई घर तो सबका है ना, कोई एक अकेली आपकी ज़िम्मेदारी तो नहीं है। तो अपने हस्बैंड को भी इस काम में शामिल करें, अपने बच्चों को भी इस काम में शामिल करें, छोटे छोटे काम उनके ज़िम्मे भी लगा दें। देखें जब सब मिलकर काम करेंगे ना तो काम करने में भी मज़ा आएगा और काम जल्दी ख़त्म भी हो जाएगा। लेकिन आ, कुछ हस्बैंड्स नहीं विलिंग होते इस तरह के काम करने में, जैसे मेरे ख़ुद के हस्बैंड हैं, उन्हें कोई इंटरेस्ट नहीं है इस तरह के काम करने में। तो आप हाउस हेल्प का सहारा ले सकते हैं। आजकल तो हर किसी के घर में हेल्पर्स होती हैं, मेड्स होती हैं, तो आप उनको कह सकते हैं। संडे वाले दिन यूजुअली हेल्पर्स का ऑफ होता है, तो आप उनको संडे वाले दिन बुलाकर काम करवा सकती हैं, कुछ एक्स्ट्रा पैसे दे सकती हैं। इससे उनका भी भला हो जाएगा और आपका भी फ़ायदा हो जाएगा। लास्ट स्टेप जो कि बहुत इंपॉर्टेंट भी है वो ये है कि जिस दिन आपने ये सारा काम करना है उस दिन आपने अपने आप को एक रिवॉर्ड ज़रूर देना है। और वो रिवॉर्ड क्या हो सकता है? वो रिवॉर्ड ये हो सकता है कि सबसे पहले तो आपने अपना सारा काम शाम होने से पहले पहले ख़त्म कर लेना है। उसके बाद आपने लेना है शावर, अच्छा सा तैयार होना है और फिर जाना है आपने अपनी फैमिली के साथ बाहर डिनर करने के लिए। किसी अच्छी सी जगह पर जाएँ, हस्बैंड के साथ वहाँ पर बैठें, अच्छी अच्छी बातें करें, बच्चों के साथ अच्छी अच्छी बातें करें, मूवी देखने चले जाएँ, डिनर बाहर ही करें। उस दिन आप घर पर कुकिंग ना करें। और अगर कुछ ख़वातीन मेरी जैसी हैं जो काम करने के बाद थक जाती हैं और बाहर जाने में इंटरेस्टेड नहीं होती, क्योंकि मैं बिल्कुल ऐसी हूँ, जब मैं संडे वाले दिन थक जाती हूँ तो मैं शावर लेने के बाद मेरा बस यही होता है कि मैं टीवी ऑन करूँ और अपने बेड पर बैठ जाऊँ। तो आप लोग खाना घर भी ऑर्डर करके मंगवा सकते हैं। मैं यूजुअली संडे वाले दिन यही करती हूँ क्योंकि मैं थक जाती हूँ, शावर लेने के बाद बस टीवी ऑन करती हूँ, हस्बैंड के साथ बच्चों के साथ हम टीवी भी देखते रहते हैं, बातें भी करते रहते हैं और खाना हम ऑर्डर कर लेते हैं। आज के व्लॉग में आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि मैंने अपना काम शुरू किया था अपने घर की सीलिंग साफ़ करने से। सीलिंग साफ़ की मैंने सारी और उसके बाद मैंने जाले साफ़ किए और फिर मैंने वॉल लाइट्स सारी साफ़ की, फिर ड्रॉर्स को साफ़ किया, मतलब हर चीज़ मैंने आप लोगों के साथ शेयर की, फिर आप लोगों के साथ टिप्स भी शेयर की, आप लोगों को मोटिवेट भी किया कि आप लोग भी ये काम कर सकते हैं। मुझे अक्सर ये कमेंट्स आते हैं कि आपको क्या मसला है, आपके पास तो हेल्पर्स हैं और आप ख़ुद तो कोई काम करती नहीं हैं। देखें आज के दौर में ना हर किसी के पास हेल्पर्स हैं, दो नहीं होंगी चलें एक हेल्पर तो सबके पास है, और जिनके भी पास हेल्पर है सबको पता होगा कि हेल्पर्स किस तरह से काम करती हैं। हेल्पर्स जो होती हैं ना वो कभी भी आपका घर ना तो संभाल सकती हैं ना ही साफ़ सुथरा रख सकती हैं, आपको खुद ही करना पड़ता है। अगर आपने हेल्पर से भी काम करवाना है ना तो उसके भी आपको सर पर खड़ा रहना पड़ता है। ये हेल्पर से काम करवाना कोई आसान काम नहीं है, ये इटसेल्फ एक बहुत मुश्किल काम है। समटाइम्स तो बिलीव करें कि मैं इतना आ, वो कहते हैं ना अक जाती हूँ ना कि मेरा दिल करता है कि क्या मैं बस ये करो वो करो ऐसे करो वैसे करो, उससे बेहतर है कि इंसान खुद ही कर ले, क्योंकि इतना टाइम उस एनर्जी पर लग जाता है जो हम इन लोगों को सिखाने में और बताने में लगा रहे होते हैं। लेकिन बहरहाल जब घर बड़ा होता है ना, चीज़ें ज़्यादा होती हैं, स्पेस बहुत ज़्यादा होती है, तो एक अकेली बंदी का काम नहीं होता, तो अल्टीमेटली हमें हाउस हेल्पर्स की हेल्प लेनी ही पड़ती है। तो बहरहाल ये था मेरा आज का व्लॉग। अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर आज फर्स्ट टाइम आए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इंस्टाग्राम का लिंक मैं डाल रही हूँ डिस्क्रिप्शन में, मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा। और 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 अब ये जो टिप्स मैंने आपको बताई हैं, जो मैंने आपको थोड़ा बहुत मोटिवेट करने की कोशिश की है, आप सब लोगों ने मुझसे प्रॉमिस करना है कि आप इन टिप्स को फॉलो ज़रूर करेंगी ताकि मेरी वीडियो बनाने का जो मकसद है ना वो पूरा हो जाए। तो बस आप सब लोग अपना ख्याल रखिएगा, मुझे इसी तरह से सपोर्ट करती रहिएगा। मुझे आप लोगों के प्यार की, आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अपना ख्याल रखिएगा, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।